हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SmartStudy में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली असेसमेंट वर्कशीट नंबर 10 करेंगे, जो कि class8 की है और सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स। ये वर्कशीट 30 दिसंबर 2021 की है। आज की वर्कशीट 20 मार्क्स की है, 10 क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं। तो आइए देखते हैं question number 1। The numerical coefficients of seven x Y. Seven x Y में क्वेश्चन जो न्यूमेरिकल नंबर है वो क्या है, तो 7 यहाँ पे आंसर हो जाएगा। ठीक है, सेकंड देखिए क्या कहा गया, an expression having only two term is called, जिसमें टू एक्सप्रेशंस दिए जाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, बायोनोमियल। तो हम लिखेंगे बायोमियल। ठीक है, अब देखते हैं second third question, the product of A minus B and A plus B. A minus B और ए प्लस बी का प्रोडक्ट क्या होगा, तो देखो अगर हम इसे सॉल्व करेंगे A minus B, A minus B and A plus B, तो आपको याद होगा ए की स्क्वायर माइनस बी की स्क्वायर, ये फॉर्मूला भी है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए की स्क्वायर माइनस बी की स्क्वायर। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, seven x Y minus Z five x has term, कितनी टर्म है इसके अंदर, टू टर्म्स हम लिखेंगे, कितनी टर्म है, टू टर्म है, या आप इस तरह लिख दीजिए बायो सेकंड बायोनोमियल। ठीक है, ये हो जाएगा हमारा फोर्थ क्वेश्चन। अब हम फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, द वैल्यू ऑफ एक्स की square minus five at x equal minus one. देखो क्या कहा गया, हम यहाँ पे समझते हैं कि अगर x की वैल्यू माइनस वन है तो क्वेश्चन क्या बन जाएगा, माइनस वन की स्क्वायर माइनस फाइव। तो देखो माइनस वन माइनस वन क्या बन जाएगा, यहाँ पे वन बन जाएगा माइनस फाइव, तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा माइनस फोर। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, फोर का माइनस फोर। अब देखते हैं question number 6, use a suitable identities to get the product two x plus five and two y, sorry two y plus five and two y plus five. तो देखो अगर इसको ध्यान से देखेंगे, सॉल्व करते हैं, पहले समझ लेते हैं, टू वाई प्लस फाइव और टू वाई प्लस फाइव ये क्या बन रहा है, देखो इसको इस तरह से लिख सकते हैं टू वाई प्लस फाइव की स्क्वायर, तो ये कौन सा फॉर्मूला बन गया, ए प्लस बी की स्क्वायर का फॉर्मूला बन गया ना। तो देखो किस तरह से सॉल्व होगा। क्वेश्चन नंबर 6 है two y plus five, two y plus five. अब देखो अगर इसको हम देखते हैं तो ये क्या बन रहा है, टू वाई प्लस फाइव की स्क्वायर। तो अगर इसको हम देखें तो ये कौन सा फॉर्मूला पुट करना, यहाँ पे ए की ए प्लस बी की स्क्वायर बन रहा है, तो यहाँ पे टू वाई ए मान लेंगे, फाइव को हम बी मान लेंगे, तो इसका आंसर क्या होता है, ए की square plus two a b plus b की स्क्वायर। ये इसको सॉल्व करने का तरीका होता है। तो इसी तरह से हम लिखेंगे, ए की जगह हम टू वाई लगा देंगे, फिर टू ए बी यहाँ पर two multiply two y plus five और फिर फाइव की स्क्वायर। जब इसको सॉल्व करेंगे तो फोर वाई की स्क्वायर, ध्यान से देखेंगे आपके यहाँ पे क्या आ जाएगा, फोर वाई की स्क्वायर ट्वेंटी वाई और ट्वेंटी फाइव, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट देखते हैं question number 7, add seven x y five y z three z x, four y z nine z x four y and minus three x Z five x and two minus two y x. देखो इसको क्या करना है, इसको करने का तरीका हमने समझा था, बस ए, आप एक ए पहले वाला ये नंबर लिख लीजिए, उसके नीचे क्या करना है आपको वही नंबर लिखना है, बस इस तरह इस तरह का आपको ध्यान रखना है। अगर इस तरह से ध्यान रखेंगे तो बहुत ही ईजिली हो जाएगा। तो आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। तो देखो किस तरह से करेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर है, फर्स्ट हमने लिखा seven x y five y z minus three z x, उसके बाद में लिखोगे यहाँ पे फोर। देखो नंबर यहाँ पे जो हमें नंबर्स दिए गए हैं वो क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। जैसे कि सेवन वाई जेड, तो हम यहाँ पे four y z minus nine z z x और माइनस फोर वाई, अगर इस रो में नहीं है तो हम इसे आगे कर देंगे। अब नेक्स्ट में देखो क्या है, यहाँ पे minus two x minus three z x plus zero, अभी जीरो नहीं फाइव जेड। अब जहाँ पे भी नंबर नहीं है हम क्या करते हैं, अपनी सहूलियत के लिए क्या कर देते हैं, वहाँ पे जीरो लगा देते हैं। यहाँ पे प्लस आप क्वेश्चन ध्यान करते हैं, इस बात का ध्यान रखेंगे। अब देखो क्या करना है, अब यहाँ से सॉल्व करते हैं। देखो माइनस फाइव में कुछ ऐड नहीं करना तो सॉरी प्लस फाइव में कुछ ऐड नहीं करना तो यहाँ पे प्लस फाइव एक्स ही आ जाएगा। माइनस फोर फाइव में कुछ ऐड नहीं करना तो माइनस फोर फाइव आ गया। अब हम लेते हैं ये वाला नंबर, देखो नंबर लेंगे तो उस टाइम आपको ध्यान रखना होगा। अब हमने ये नंबर लिया तो यहाँ पे देखो माइनस सिक्स एक्स वाई बन रहा है, जेड एक्स सॉरी क्या बना है माइनस सिक्स जेड एक्स। देखो ये भी माइनस का है और ये वाला नंबर, ये दोनों नंबर माइनस के हैं। जब ये दोनों नंबर माइनस के तो ये माइनस का हो जाएगा और ये प्लस का है तो कितना हो जाएगा माइनस थ्री एक्स। इसी तरह से जब इन दोनों नंबर को हम जोड़ेंगे तो नाइन वाई जेड हो जाएगा और इनमें सात में से जब दो घटाएंगे तो माइनस फाइव एक्स वाई हो जाएगा। तो ध्यान से आपको इस नंबर को करके सोल्व करना है, ठीक है। ये है क्वेश्चन नंबर सेवन। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो क्वेश्चन नंबर एट में क्या कहा गया है, क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं हम। सब्ट्रैक्शन, हमें क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है five x four y six y plus three minus three में से हमें सेवन एक्स की square four four x y plus eight y की square five x three y, ये हमें क्या करना है, सब्ट्रैक्शन करना है। तो सब्ट्रैक्शन भी सेम इसी मेथड को करते हैं कि जो नंबर ऊपर दिए गए हैं, जो वेरिएबल्स ऊपर दिए गए हैं वही वेरिएबल्स के साथ हम उसको नीचे लगा देते हैं। लेकिन जब सब्ट्रैक्शन करते हैं तो नीचे हम क्या कर देते हैं, जो भी नंबर होता है वो चेंज कर देते हैं। अगर कोई नंबर पॉजिटिव नंबर है, प्लस में है तो उसको माइनस में कर देंगे, अगर माइनस में है तो उसे प्लस में कर देंगे। तो आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर एट। तो देखो पहले seven x y minus four x y, seven x की square four x y, eight y की square five x three y, ठीक है। अब दूसरे नंबर में हम ढूंढते हुए लिखेंगे कि कहाँ पर है। जैसे कि x की स्क्वायर था तो हमने सेवन एक्स की स्क्वायर के नीचे लिख दिया फाइव एक्स की स्क्वायर, फिर फोर वाई की स्क्वायर था, सिक्स वाई था और थ्री हम इधर लगा देंगे, ठीक है, थ्री क्योंकि ऊपर थ्री नहीं था तो हम अलग से लगा देंगे। अब क्या करना है, जो हम नंबर पॉजिटिव है या नेगेटिव ये देखेंगे। जैसे कि ये नंबर पॉजिटिव था तो हमने इसको नेगेटिव कर दिया, ये नेगेटिव था हमने इसको पॉजिटिव कर दिया, ये पॉजिटिव था हमने इसको नेगेटिव कर दिया, ये नेगेटिव था इसको हमने पॉजिटिव कर लिया। बस इस बात का जब सब्ट्रैक्शन करते हैं तो ध्यान रखते हैं। वापस सेम वही कर दो जो अभी तक हमने किया था। यहाँ पे देखो थ्री का थ्री आ गया, यहाँ पे देखो क्या आ जाएगा, दोनों ही माइनस के हो गए इसलिए नाइन वाई की स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ पे फाइव एक्स का फाइव एक्स आ जाएगा। अब यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, ये दोनों ही क्या हो गए पॉजिटिव नंबर है, प्लस एट और प्लस फोर तो कितना हो जाएगा ट्वेल्व वाई की स्क्वायर। अब यहाँ पे same as it is number आ जाएगा, यहाँ पे देखो पॉजिटिव है सेवन माइनस है फाइव तो क्या आ जाएगा पॉजिटिव टू एक्स की स्क्वायर आ जाएगा। तो इस तरह से ये क्या होगा क्वेश्चन सॉल्व होगा, ध्यान से करिएगा। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन।
क्वेश्चन नंबर नाइन में देखो क्या कहा गया, मल्टीप्लाई करना है ए की square plus two a b and minus five sorry five a minus three b. तो क्या करेंगे, इस तरह से बॉक्स बना के जैसे हम करते आए थे उसी तरह से इसको सॉल्व करेंगे। तो आइए करते हैं नाइन क्वेश्चन का आंसर। तो देखो किस तरह से, देखिए किस तरह से सॉल्व करेंगे। फर्स्ट हमने लिख दिया यहाँ पे ए की स्क्वायर टू ए बी, हमने ये नंबर लिख दिया। अब सेकंड तरफ हम क्या लिखेंगे कि five a minus three b, यहाँ पे क्योंकि माइनस कहा था तो मार्क का ध्यान रखना जरूरी होता है। तो अब किस तरह से मल्टीप्लाई करना है उसको हम सीखते हैं, जो कि बहुत ही आसान है, हम पहले भी सीख चुके हैं। पहले आपको क्या करना है ध्यान दीजिए, यहाँ पे देखो इन दोनों नंबर को आपको मल्टीप्लाई करना है, तो क्या हो जाएगा फाइव ए की थ्री। अब क्या करना है आपको, इन नंबर को मल्टीप्लाई करना है, तो फाइव ए, फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो फाइव ए, इन दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करना है, तो फाइव और टू को जब मल्टीप्लाई करेंगे टेन आएगा और ए बी की स्क्वायर हो जाएगा। अब आपको क्या करना है ध्यान देखेंगे, अब आप देखेंगे इस नंबर को और इस नंबर को आपस में मल्टीप्लाई करना है, तो माइनस थ्री तो आ ही जाएगा, फिर ए की स्क्वायर यहाँ से आएगा, बी यहाँ से आएगा। अब किनको करना है नंबर को, अब इस नंबर को और इस नंबर को आपस में मल्टीप्लाई करना है, इन दोनों नंबर को अब क्या करना है मल्टीप्लाई करना है। तो टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स आ जाएगा, टू बी यहाँ पे वन बी यहाँ पे, तो बी माइनस क्या हो जाएगा बी थ्री यहाँ पे आ जाएगा। तो देखो ये सारे ही वेरिएबल्स हैं, अलग अलग नंबर है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे फाइव ए की क्यूब माइनस थ्री ए की square b plus ten b की बी ए बी की स्क्वायर माइनस सिक्स बी थ्री। तो ये वाला जो नंबर है ये हमारा आंसर हो जाएगा। ध्यान से करना है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। अब हम करते हैं हमारा लास्ट क्वेश्चन। अब करते हैं लास्ट क्वेश्चन। देखो क्या कहा गया, सिंप्लीफाई। तो देखो इसमें क्या करना है, यहाँ पे पहले ब्रैकेट दिया गया है, देखो ये वाला, इस ब्रैकेट को हमें क्या करना है, खोलना है। इस ब्रैकेट को खोलने के लिए क्या करेंगे, ये यहाँ से ये देखो टू ए प्लस, अभी इसको सॉल्व करेंगे, पहले रफली समझ लेते हैं। देखो ये माइनस है ना, तो माइनस के कारण क्या होगा, जो अंदर के नंबर है, अगर किसी ब्रैकेट के बाहर माइनस होता है तो अंदर जितने भी नंबर होते हैं वो क्या हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं। तो आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। तो देखिए करते हैं, हमने पहले इस ब्रैकेट को ओपन किया, अब ओपन करेंगे तो देखो two a minus three b plus c. अब ये देखो टू ए पॉजिटिव था, ये क्या था टू ए प्लस का था ना, देखो जिसके आगे कोई मार्क नहीं था वो प्लस का होता है, ये क्या हो जाएगा माइनस टू ए में कन्वर्ट हो जाएगा, और ये माइनस थ्री बी किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस थ्री बी में, ठीक है। ये कन्वर्ट कर लिया हमने। अब देखो थ्री बी से थ्री बी कट गया, टू ए से टू ए कट गया, अब यहाँ पे क्या बचा, सिर्फ सी बचा। और यहाँ पे हमारे पास में क्या था ए बी, देखो यहाँ पे क्या था ए बी प्लस सी, मतलब कि ए प्लस बी को हमें सी से गुना करना है, तो हम क्या करेंगे A C plus B C, ये हमारा क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। तो ये थी हमारी आज की असेसमेंट वर्कशीट। वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर को जरूर चेक करवाइए और प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.